Everyone, welcome to Rk Study. और आज के इस वीडियो में यार FCIT का लेसन नंबर टू स्टार्ट कर रहे हैं। लेसन नंबर वन हमने कंप्लीट करा दिया है आप सभी को, आपने देखा होगा वन शॉट के नाम से। पॉलिटेक्निक फर्स्ट सेमेस्टर के जितने भी स्टूडेंट हैं, I hope कि आपने सभी लोग देख लिया होगा। आज की इस वीडियो में हम लोग लेसन नंबर टू स्टार्ट कर रहे हैं, जो आपका चैप्टर का नाम है डेटा रिप्रेजेंटेशन। अब इसके अंदर हम लोग सबसे पहले डिफिनेशन कुछ पढ़ेंगे, जैसे कि introduction to data representation and data and information में क्या डिफरेंट होता है, जो आपके एग्जाम के अंदर पूछ लिया जाता है। इसके बाद फिर हम नंबर सिस्टम को स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट डे से। आज का बस बेसिक टॉपिक रहेगा। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग डिफिनेशन में यहाँ पे देखेंगे डेटा रिप्रेजेंटेशन के बारे में, क्योंकि मेरा चैप्टर का नाम है तो जानना ज़रूरी है। अब कंप्यूटर के अंदर अगर कंप्यूटर को हमें कोई भी चीज़ें समझानी होती है या बतानी होती है तो उसको हिंदी या इंग्लिश समझ में नहीं आती, उसको समझ में आती है बाइनरी नंबर, जैसे कि ज़ीरो और वन। तो उसे हमें उसी लैंग्वेज में समझाना होता है। अगर हम कोई भी इनपुट देते हैं कंप्यूटर के अंदर तो जो भी डेटा ग्रहण करता है वो ज़ीरो और वन के ही फॉर्म में करता है, उसी को हम लोग कहते हैं डेटा रिप्रेजेंटेशन। अब ऐसे समझते हैं जैसे कि कंप्यूटर जो है वो क्यों ज़ीरो और वन को समझता है, तो इसका एक कारण है कि कंप्यूटर जो है वो एक इलेक्ट्रिकल डिवाइस होता है। अगर कंप्यूटर के अंदर इलेक्ट्रिसिटी जा रही होती है तो उसे रिप्रेजेंट करते हैं वन से, और अगर उसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी नहीं जाती तो उसको रिप्रेजेंट करते हैं ज़ीरो से। कहने का मतलब है कि उसमें जब हाई वोल्टेज डिटेक्ट कर रही होती है तो रिप्रेजेंट कर देते हैं वन, और जब लो वोल्टेज डिटेक्ट कर रही होती है तो उसको रिप्रेजेंट करते हैं ज़ीरो से। तो इसलिए यार कह सकते हैं कि जो हमारा कंप्यूटर है वो एक क्या है, इलेक्ट्रिकल डिवाइस होता है, इसलिए वो ज़ीरो और वन को ही समझता है। मतलब हम जो भी इनपुट देंगे वो उसकी डेटा होगी और उस डेटा को ज़ीरो और वन के ही फॉर्म में कंप्यूटर समझेगा, उसको हिंदी या इंग्लिश नहीं आती है। अब ये डेटा रिप्रेजेंटेशन जो है वो दो क्रियाएँ इसकी होती हैं। पहला तो होता है उसे हम लोग एनालॉग ऑपरेशंस बोलते हैं, और डिजिटल यानी डिजिटल ऑपरेशंस होते हैं। अब ये एनालॉग और डिजिटल क्रियाएं कैसे होती है थोड़ा सा फिगर आउट करते हैं हम लोग। फिगर में देखते हैं तो सबसे पहले हम लोग एनालॉग को देखेंगे। तो कुछ इस तरह से हमारा एनालॉग में डेटा रिप्रेजेंटेशन होता है, जहाँ पे कि ये हमारा ज़ीरो वोल्टेज डिटेक्ट कर रही होती है और ये ऊपर जो है वन, मतलब वन वोल्टेज डिटेक्ट कर रही होती है, जिसको हम लोग ऑन ऑफ बोलते हैं। ऐसे भी बोल सकते हैं कि ये ज़ीरो है तो ऑफ है, वन है तो ऑन है। यानी जब लो वोल्टेज डिटेक्ट कर रही होती है तो यहाँ रहता है यहाँ पे, और जब हाई वोल्टेज डिटेक्ट कर रही होती है तो यहाँ पे होता है। तो सेम टू सेम अगर हम बात करें यहाँ पे डिजिटल क्रियाएं की, तो डिजिटल क्रियाएं के अंदर भी कुछ इसी तरह से होते हैं, बस उसका बनाने का तरीका जो है वो बदल जाता है। तो इस तरह से कुछ हमारा बनता है, जो कि डिजिटल ऑपरेशंस होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे रहता है तो ये ज़ीरो वोल्टेज डिटेक्ट करता है और यहाँ पे चला गया तो ये वन माने हाई वोल्टेज डिटेक्ट करता है, ठीक है। तो कुछ इस तरह से डेटा रिप्रेजेंटेशन होता है हमारे कंप्यूटर के अंदर और जो भी हम डेटा देते हैं उसको ज़ीरो और वन के फॉर्म में ही ग्रहण करता है। बात की बात फिर हम जब कंप्यूटर के ऊपर देखते हैं तो हमें सारे लैंग्वेज में दिखाई देते हैं, तो वो हमारे सॉफ्टवेयर के कमाल होते हैं, ठीक है। बट जो एक्चुअली में कंप्यूटर जो लैंग्वेज समझता है वो बाइनरी नंबर को समझता है, यानी ज़ीरो और वन। आगे हम लोग बात करेंगे what is a data, data क्या होता है। इसके बाद फिर हम समझेंगे कि इन्फॉर्मेशन क्या होता है, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान में रखिएगा कि कंप्यूटर के अंदर दो ही तीन चीज़ जो है ज़्यादा होते हैं, डेटा होती है, इन्फॉर्मेशन होती है, इनपुट आउटपुट प्रोसेसिंग कार्य होते हैं। तो जो हम इनपुट देते हैं, ठीक है, वो हमारा एक डेटा होता है, ठीक है। अब ऐसे नहीं समझ में आया तो ऐसे समझे, जैसे कि मान लेते हैं कि हमारा एक व्हाट्सअप है, रियल लाइफ के अंदर एक हमारा व्हाट्सअप है जो कि हम यूज करते हैं, उसमें हमें इमेज हो गया, टेक्स्ट हो गया, वीडियो, ये सारी चीज़ें भेजते हैं, बात करते हैं लोगों से, तो वो हमारा एक टाइप का इन्फॉर्मेशन होता है। वही जो इन्फॉर्मेशन है वो किसी के रूप में, जैसे इमेज या वीडियो या फिर ऑडियो के रूप में जाता है, वही हमारा एक डेटा होता है जिसको हम लोग रॉ डेटा भी बोलते हैं, ठीक है। तो कह सकते हैं कि जो किसी भी प्रकार की जो हमारे पास सूचनाएँ हैं, इंफॉर्मेशन है, ठीक है, वो सारे के सारे हमारे क्या हैं, एक प्रकार का कलेक्शन ऑफ डेटा, डेटा का कलेक्शन है, ठीक है। तो इसके बीच में थोड़ा सा एक कड़ी होती है कि अगर हम को, हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन है या कोई हमारे पास डेटा होता है, तो डेटा जब हमारे पास होता है उस डेटा के बीच में एक प्रोसेसिंग का वर्क होता है, हम प्रोसेसिंग करते हैं, इसके बाद फिर हमारा जो है इन्फॉर्मेशन हमारे पास पहुंचता है। तो हम जो भी चीज़ें भेज रहे हैं किसी को, वो हमारे लिए एक डेटा है और जिसके पास जा रहा है उसको वो कलेक्ट डेटा इन्फॉर्मेशन कहलाता है, ठीक है। तो आई होप कि इन दोनों में डिफरेंस समझ गए होंगे कि डेटा हमारा और इन्फॉर्मेशन एक ही चीज़ होता है, बट इनमें कहने का या करने का तरीका अलग होता है। इन्फॉर्मेशन में क्या होता है कि हम किसी भी चीज़ को लेकर इन्फॉर्म कर पा रहे हैं अपने आप को कि वो एक्चुअली में वीडियो जो है वो एक डेटा है, अब उसके अंदर जो भी चीज़ें बताई गई है वो हमारे लिए इन्फॉर्मेशन का काम करता है। जैसे एक वीडियो है तो वीडियो कंप्यूटर के माध्यम से हम कह सकते हैं वो डेटा है, ठीक है। अब मान लेते हैं अब उसके अंदर जो भी चीज़ें लिखी गई है या जो भी चीज़ें बताई गई है वो हमारे लिए इन्फॉर्मेशन का काम करता है। तो कुछ ये डिफरेंट होता है डेटा एंड इन्फॉर्मेशन में। अभी लास्ट में और फिगर आउट करेंगे डेटा एंड इन्फॉर्मेशन के बारे में। अब एक बात यहाँ पे ये भी देखा जाता है कि जो हमारा इन्फॉर्मेशन है वो एक प्रकार का कह सकते हैं कि जो भी यूजर है, ठीक है, जो यूजर उसे उपयोग कर सके, अपने लायक उसे बना सके, मतलब अपने काम में उसको प्रयोग कर सके, वही हमारे लिए इन्फॉर्मेशन होता है।
इस प्रक्रिया को थोड़ा सा हम लोग रियलाइज करेंगे, देखेंगे और समझेंगे, एनालिटिक्स करेंगे कि ये कैसे वर्क कर रहा है। हमारा यहाँ पे एक डेटा है जो कि किसी भी फॉर्म में हो सकता है, वीडियो के फॉर्म में हो सकता है, इमेज के फॉर्म में हो सकता है और टेक्स्ट के फॉर्म में भी हो सकता है। ठीक है, तो ध्यान में रखिएगा कि किसी के फॉर्म में हमारे पास डेटा हो सकता है। वह डेटा किसी भी जिस थ्रू जाता है जिसके पास, वहाँ पे एक बीच में हमारा प्रोसेसर लगा होता है, तो वहाँ पे जाके प्रोसेस करता है। प्रोसेस जब कर लेता है कि वो किस टाइप की डेटा है, उस हिसाब से प्रोसेस करने के बाद हमारे पास पहुँचता है, जो कि इंफॉर्मेशन के माध्यम से हमारे पास पहुँच पाता है। तो जो डेटा हमारे पास वीडियो, इमेज, टेक्स्ट के माध्यम से था, वही जो डेटा प्रक्रिया होके इंफॉर्मेशन में हमें उसी रूप में मिलता है। अब जैसे आ, सिंपल में समझने वाली बात है कि आपके एग्जाम के अंदर लिखने होंगे तो आप कैसे लिखोगे। जो हमारे पास डेटा है वह एक प्रकार का इनपुट के रूप में दिया जाता है। माने हम कंप्यूटर पे कोई भी चीज़ सेंड किए तो वो हमारा एक डेटा था। अब हम उस डेटा को इंफॉर्मेशन के माध्यम से, जो तुम्हारा दोस्त है जिसके पास भेजे हो, इंफॉर्मेशन के माध्यम से उसको आउटपुट लेता है, माने उससे आउटपुट लेता है, वो हमारे लिए क्या हो गया, इंफॉर्मेशन हो गया। मान लेते हैं कि रियल लाइफ के अंदर हमें कोई भी डेटा किसी को सेंड करना है, जैसे हमारे दो, दोस्त को सेंड करना है, तो जो हम डेटा को सेंड कर रहे हैं वो हमारे लिए एक डेटा हो गया। अब जो रिसीव कर रहा है वो हमारे लिए, वो उसके पास आउटपुट जो गया वो उसके लिए इन्फॉर्मेशन हो गया, क्योंकि हमने तो डेटा भेजा था ना, बट उसमें जो भी चीज़ें बोली गई थी, लिखी गई थी, देखी जा रही है, उसका इन्फॉर्मेशन का काम कर रहा है। अब यहाँ पे एक चीज़ है कि जो डेटा होता है वो इन्फॉर्मेशन पे निर्भर नहीं होता है, इन्फॉर्मेशन जो है वो डेटा पे निर्भर करता है, क्योंकि अगर हमारे पास कोई डेटा ही नहीं है तो इन्फॉर्मेशन कहाँ से आएगी, है कि नहीं। अगर हमारे पास कोई डेटा है तब नहीं इन्फॉर्मेशन हमारे पास आएगी, अगर कोई डेटा नहीं है तो इन्फॉर्मेशन कहाँ से आ जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पे कुछ और सारी ऐसे चीज़ें हैं, आई होप कि आपने डेटा एंड इन्फॉर्मेशन में समझ गया होगा डिफरेंट कि यह क्या होता है। अब आपके एग्जाम के अंदर डेटा एंड इन्फॉर्मेशन का डिफरेंट पूछ लिया जाता है तो बताना यहाँ पे ज़रूरी है कि डेटा एंड इन्फॉर्मेशन में क्या डिफरेंट होता है। ठीक है, आपके एग्जाम के अंदर हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे तो आपको लिखना ज़रूरी है। तो डेटा के बारे में सबसे पहले हम लोग देखेंगे, फिर इन्फॉर्मेशन के बारे में समझेंगे क्या होता है। तो ये दोनों लैटिन जो शब्द होते हैं वहीं से इसको लिया गया है। जो डटुम होते हैं उसका बहुवचन से लिया गया है डेटा। ठीक है, और जो इन्फॉर्मेशन होता है, इन्फॉर्मेशन को लैटिन जो इसका शब्द है उसको हम लोग बोलते हैं इन्फॉर्मेशंस से ही लिया गया है इसको इन्फॉर्मेशन। ठीक है, जिसका अर्थ यहाँ पे हिदायत वगैरह दिया गया है, कोई दिक्कत नहीं है, सूचना भी होता है।
ये सत्रहवीं शताब्दी में आया था, इंफॉर्मेशन मध्य समय में आया था। डेटा रॉ तथा संग्रह में मतलब होता है सूचना जो है डेटा प्रोसेसिंग के बाद परिणाम यानी हमको आउटपुट में मिलता है इंफॉर्मेशन। ठीक है, ये कुछ बातें हैं, कुछ इनमें डिफरेंट है, जैसे कि डेटा सार्थक या सार्थक नहीं हो सकता है, मतलब सार्थक भी हो सकता है नहीं भी हो सकता, लेकिन सूचनाएँ जो है हमेशा सार्थक होती है, क्योंकि जब तक सार्थक नहीं होगी तब तक वो वहाँ तक नहीं पहुँचेगा। डेटा किसी प्राणी के लिए इनपुट रूप से प्रयोग किया जा सकता है और ये आउटपुट एवं सूचना के रूप में प्राप्त होता है। डेटा को समझना बहुत ही मुश्किल है, सूचना को समझना आसान है, बिकॉज डेटा एक डेटा है यार, लेकिन अगर इंफॉर्मेशन है ना उससे मतलब समझ में आती है। उसमें जो वीडियो है, वीडियो एक पूरा डेटा है, बट उसमें जो बोला गया है चीज़ें वो एक्चुअली में इंफॉर्मेशन का काम करता है, तो हमारे कान तक जाते हैं और समझ में आता है कि एक्चुअली में उसमें उस डेटा में कहा क्या जा रहा है। ठीक है, तो ये डिफरेंट होता है। आई होप कि आप लोग समझ गए होंगे। एक चीज़ और यहाँ पे लिखा गया है कि जो हमारा डेटा होता है वो number, image, text, music, video ETC हो सकते हैं, लेकिन जो हमारा सूचनाएँ हैं वो रिपोर्ट या ज्ञान हो सकता है। ठीक है, अब इसी के अंदर हमारा ज्ञान या रिपोर्ट आता है। अब आई होप कि आप लोग डेटा प्रोसेसिंग एंड इंफॉर्मेशन यानी डेटा इंफॉर्मेशन के बारे में समझ लिया होगा कि कैसे कैसे ये वर्क करता है। आज के लिए बस इतना ही था। नेक्स्ट क्लास में हम लोग नंबर सिस्टम को स्टार्ट करेंगे, जिसमें कि हम लोग नंबर सिस्टम को स्टार्ट करेंगे, जिसमें कि हम लोग बाइनरी के जो नंबर होते हैं उनको डेसिमल में कैसे चेंज करेंगे, डेसिमल को कैसे बाइनरी में चेंज करेंगे एंड ऑक्टल को कैसे हम लोग डेसिमल में चेंज करेंगे और डेसिमल को कैसे हम लोग ऑक्टल में चेंज करेंगे। ये जो चेंजिंग है डेटा रिप्रेजेंटेशन जो आपके पाँच नंबर के पूछे जाते हैं, इसको हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। इसके बाद जो लेसन नंबर टू है वो आपका कंप्लीट हो जाएगा। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए till then keep learning and keep exploring.